हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं हाजिर हूं आप सभी के लिए एक नई वीडियो के साथ और आज मैं एक्सप्लेन करूंगी CastleRock सीरीज़ के फर्दर एपिसोड्स को। अगर आपने मेरी CastleRock सीरीज़ की प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके पहले उसे देख लीजिए, वरना इस वीडियो को समझने में आपको परेशानी होगी। मैं इस सीरीज़ के बारे में आप सभी को एक और बार बता दूं कि ये सीरीज़ Stephen King की नॉवेल्स की anthology है। anthology कहा जाता है किसी पोएम या स्टोरीज़ के पीसेस को जिन्हें जोड़कर एक फिक्शनल कहानी को लिखा गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अब इसकी कहानी की ओर, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा काम थोड़ा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। एपिसोड फोर। इस एपिसोड की शुरुआत होती है हेनरी के एक ड्रीम से, जहां हेनरी अपने यंग वर्जन को किसी केज में बंद देखता है, पर वो नहीं पहचान पा रहा कि ये जगह कौन सी है। तभी हेनरी का सपना टूट जाता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है थेरेसा के उसी असिस्टेंट को जो कि उस लड़के के सेल में आता है और उसे बताता है कि हेनरी ने इस लड़के के केस के पेपर्स कोर्ट में सबमिट कर दिए हैं। साथ ही ये आदमी यहाँ इस लड़के को डराने की भी कोशिश करता है जिससे ये लड़का इन लोगों को अपना नाम बता दे, पर इसके बदले में ये लड़का इस आदमी से कुछ लाइंस कहता है जो कि ये थी, He has a name written on him but no one knows except himself. He is clothed with a robe dipped in blood and his name is called the word of God. अब इन लाइंस का सिग्निफिकेंस क्या है ये मैं आपको इस सीरीज़ के एंड में बताऊंगी। खैर, ये लड़का इस ऑफिसर को अपनी सेल से बाहर निकाल देता है। इसके बाद हम हेनरी और एलन को साथ देखते हैं। दरअसल हेनरी उसके डैड की बॉडी जहां बरी की गई थी उस जगह जा रहा था ताकि वो उस बॉडी को एक राइट प्लेस पर शिफ्ट कर सके। हेनरी यहाँ अपने डैड की बॉडी के प्लेस को मार्क कर देता है ताकि बाद में उन्हें यहाँ से शिफ्ट किया जा सके। और यहीं वो एलन को बताता है कि वो रूथ को ह्यूस्टन में एक होम केयर में भेजने वाला है। एलन इसके लिए मना करता है, पर हेनरी एलन की बात नहीं मानता और एलन से पूछता है कि क्या उसके और रूथ के रिश्ते के बारे में हेनरी के डैड को पता था, जिस पे एलन यहाँ से चला जाता है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि एलन और रूथ एक दूसरे को कई सालों से पसंद किया करते थे, इवन जब मैथ्यू जिंदा थे तब भी। इसके बाद हेनरी एक रेस्टोरेंट में बैठकर मॉली से बात कर रहा होता है कि तभी वहाँ ज़ेलोस्की आता है। हेनरी उससे बात करने जाता है और वो हेनरी को उस अंडरग्राउंड केज की ड्राइंग देता है जो उसने खुद बनाई थी और उसे एज अ प्रूफ कोर्ट में पेश करने को कहता है, जो कि नहीं हो सकता था। ज़ेलोस्की बताता है कि जब से उसे वो लड़का उस केज में बंद मिला है तब से उसे महसूस हो रहा है कि वो खुद भी किसी केज में बंद है। उस जेल में कैदियों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं हो रहा था और अब ज़ेलोस्की ऐसी ज़िंदगी नहीं जीना चाहता था। हेनरी ज़ेलोस्की को खुद को संभालने को कहता है क्योंकि उसे जज के सामने टेस्टिफाई करना था और वो इस वक्त इमोशनल नहीं हो सकता था, और ये कहकर हेनरी ज़ेलोस्की को वापस भेज देता है।
अगले दिन हेनरी रिकॉर्ड ऑफिस जाता है, जहां वो पुराने न्यूज़पेपर्स देखता है जिनमें उसे अपने मिसिंग केस से जुड़े आर्टिकल्स भी मिलते हैं। उनमें से एक आर्टिकल से उसे विंस डेजार्डिन्स नाम के आदमी के बारे में पता चलता है, जिसके ऊपर हेनरी को किडनैप करने का इल्ज़ाम लगा था। हेनरी जाके इस बारे में रूथ से पूछता है और रूथ उसे बताती है कि डेजार्डिन्स को लोग नाज़ी कहा करते थे और ये आदमी हेनरी के मिसिंग होने से एक महीने पहले ही जेल से छूट कर आया था, पर रूथ को नहीं पता था कि वो जेल आखिर गया क्यों था। यहीं बातों बातों में रूथ हेनरी को मना कर देती है कि वो CastleRock और अपना घर छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। दरअसल एलन से बातचीत में उसे पता चला था कि हेनरी रूथ को अपने साथ ले जाने की सोच रहा था। इसके बाद हमें दिखाया जाता है मॉली को, जो कि मिस्टर एंड मिसेस लेसी का वही घर बेच रही थी और इस घर को देखने जो पहला कपल आया था उसे मॉली ये पूरा घर दिखाती है। पहले तो मॉली CastleRock की सच्चाई उनसे छुपाने की कोशिश करती है, पर फिर उन्हें बता देती है। वो कहती है कि CastleRock में अगर कुछ बुरी चीज़ें हुई है तो कुछ अच्छी भी हुई है और आने वाले टाइम में इस प्रॉपर्टी की कीमत आसमान छूने वाली है। खैर एट द एंड ये कपल तैयार हो जाता है इस घर को ख़रीदने के लिए। इसके बाद हेनरी उसी आदमी डेजार्डिन के घर जाता है जहां उसे विंस तो नहीं पर उसका भाई जोसेफ मिलता है। जोसेफ बातों बातों में समझ जाता है कि हेनरी वही लड़का है जो 27 साल पहले मिसिंग हुआ था। वो हेनरी को उसकी केस फाइल दिखाता है। दरअसल जब पुलिस ने पुराने पेपर्स को डिस्ट्रॉय करने की सोची तब जोसेफ ने अपनी एक दोस्त की मदद से इन पेपर्स को बर्बाद होने से बचा लिया। जोसेफ बताता है कि उसके भाई विंस ने एक इंश्योरेंस फ्रॉड करने के लिए अपनी 3 उंगलियां काट ली थी, पर वो पकड़ा गया और उसे जेल भेज दिया गया। यही वो कारण था जिसके लिए विंस जेल गया। वो ये भी बताता है कि उसका भाई विंस कभी यहाँ रहा ही नहीं, बल्कि हमेशा से वो ही यहाँ रह रहा है और उसने हेनरी को कभी हाथ तक नहीं लगाया। यहाँ हेनरी को घर के बाहर एक काइंड ऑफ बॉक्स मिलता है जो कि बाहर से लॉक था। हेनरी जब उस लॉक को तोड़ता है तो अंदर कोई नहीं था। हेनरी को लग रहा था जैसे मानो उस बॉक्स में कोई बंद हो। जब हेनरी अपने घर जाता है तो एलन से पूछता है कि उसने डेजार्डिन के घर को अकेले इन्वेस्टिगेट क्यों किया, जिस पे एलन बताता है कि वो जानता है कि मैथ्यू को मारने की कोशिश करने वाला और कोई नहीं बल्कि हेनरी ही था, और ये बात खुद मैथ्यू ने एलन को अपनी मौत से एक रात पहले बताई थी। अब ताकि कोई हेनरी पर शक ना करे इसीलिए एलन ने इस केस को डेजार्डिन की तरफ मोड़ दिया। ये बात सुनकर हेनरी बहुत शॉक्ड हो जाता है और सीधा यहाँ से मॉली के घर चला जाता है। अगली सुबह हेनरी ज़लोस्की को कॉल करता है और कहता है कि ज़लोस्की को टेस्टिफाई करने की ज़रूरत नहीं है और वो टाउन छोड़कर जा रहा है कुछ फैमिली इश्यूज़ के कारण, और वो थेरेसा के द्वारा दिए गए ऑफ़र को स्वीकार करने वाला है। ये सुन मानो ज़ेलोस्की को कुछ हो जाता है। ज़ेलोस्की अपनी गन निकालता है और एक एक करके प्रिजन के सभी गार्ड्स को मारना शुरू कर देता है और देखते ही देखते प्रिजन में एक काइंड ऑफ मैसाकेयर शुरू हो जाता है। और सभी को मारते मारते जब वो आखिर में थेरेसा के ऑफिस तक पहुंचता है, जहां हेनरी भी उस समझौते के पेपर्स को साइन करने आया हुआ था, तो पीछे से कुछ ऑफिसर्स आके ज़ेलोस्की पर फायर कर देते हैं और अब ज़ेलोस्की भी मर चुका था।
और यहीं ख़त्म हो जाता है ये एपिसोड। दोस्तों, हमने अभी तक देखा कि उस लड़के का इन्फ्लुएंस ज़ेलोस्की पर इतना ज़्यादा पड़ा था और उसका भी अंत ऐसे हुआ, यानी उस लड़के में कुछ तो गड़बड़ थी जिसके बारे में अभी तक हम नहीं जान पाए हैं। एपिसोड फाइव। एपिसोड की शुरुआत में हम हेनरी को एक हॉस्पिटल में देखते हैं और ये समय था 2016 का। दरअसल हेनरी को अक्सर कुछ वियर्ड नॉइसेस सुनाई दिया करती थी और लास्ट एपिसोड में हुए मैसाकेयर के बाद से हेनरी को फिर से वो वॉइसेस सुनने लगी थी। ये हाई पिच टोन थी जो कभी सुनाई देती और कभी नहीं। उस वक्त डॉक्टर्स का कहना था कि वो बिल्कुल ठीक है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है CastleRock के हालातों को, जहां अब उस मैसाकेयर को पाँच दिन बीत चुके थे और वहां के एक माउंटेन फॉरेस्ट में आग लग चुकी थी और 200 एकड़ का एरिया उस आग में झुलस चुका था। हेनरी अपने घर में कैमराज इंस्टॉल करवाता है कि तभी उसे प्रिजन से एक कॉल आता है। दरअसल थेरेसा जल्द से जल्द उस लड़के से छुटकारा पाना चाहती थी क्योंकि ज़ेलोस्की के किए खून खराबे के बाद प्रिजन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इसकी जिम्मेदारी लेने से मना कर देते हैं। अगले ही दिन उस लड़के को छोड़ दिया जाता है और फाइनली ये लड़का प्रिजन से आज़ाद हो जाता है। तभी सीन लेसी की मौत से एक दिन पहले मूव होता है और हम लेसी को उसी लड़के से बात करते देखते हैं उसी टैंक में, और यहाँ वो पहली बार इस लड़के को हाथ लगाता है और किसी कहानी के बारे में बात करता है जो उस लड़के ने लेसी को सुनाई थी जब लेसी ने उसे पहली बार इस केज में बंद किया। प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहां हेनरी इस लड़के को उसी हॉस्पिटल चेकअप के लिए लाता है। डॉक्टर्स बताते हैं कि ये लड़का ठीक है, बस इसे थोड़ी केयर की ज़रूरत है। पर हेनरी इस लड़के को यहीं रखने वाला था, जिस पर डॉक्टर्स कहते हैं कि अभी उनके पास बेड अवेलेबल नहीं है, इसके लिए उन्हें मंडे तक रुकना होगा। वीकेंड के लिए मॉली इस लड़के को अपने ऑफिस में रखने का इंतज़ाम कर देती है। उसी रात जब एलन घर पहुंचता है तो हम देखते हैं कि रूथ मैथ्यू को मना कर रही थी कि वो हेनरी को बाहर ना ले जाए, उसे बुखार है। यहाँ वो सिर्फ हेलुसिनेट कर रही थी। तभी एलन आके उसे उसके बेड तक ले जाता है। दूसरी तरफ वही लड़का मॉली के ऑफिस से बाहर निकल CastleRock की सड़कों पर घूमने लगता है और यहाँ से वो एक घर में घुस जाता है जहाँ एक बर्थडे पार्टी चल रही थी। पर इस लड़के के घर में जाते ही वहाँ लड़ाई शुरू हो जाती है और देखते ही देखते वो पूरी फैमिली एक दूसरे को मार डालती है। हम समझ सकते हैं कि ये लड़का जहाँ भी जाता है मौत इसका पीछा करती है। अगले दिन रेडियो पर बताया जाता है कि कैसल माउंटी पर लगी आग अब बढ़ती ही जा रही है और वहाँ किसी को नहीं पता कि ये आग आखिर लगी कैसे और इसे बुझाने की लाख कोशिशों के बाद भी ये बढ़ कैसे रही है। तभी हम देखते हैं जैकी को, जो कि मॉली के ऑफिस जाती है और यहाँ इसी लड़के से मिलती है। इसके बाद दिखाया जाता है एलन को, जो कि एक इवेंट के लिए रेडी हो रहा था। दरअसल एलन के सम्मान में एक ब्रिज को एलन का नाम दिया गया था और जब एलन स्टेज पर अपनी स्पीच दे रहा होता है तो हेनरी यहाँ दो लोगों को देखता है और तभी हम देखते हैं कि रूथ जाके उसी ब्रिज से नीचे जंप लगा देती है। रूथ को बचा लिया जाता है और हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया जाता है।
दूसरी तरफ वो लड़का अब जैकी के साथ था और ये लोग बात कर रहे थे। जैकी यहाँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताती है कि उसके एक अंकल थे जिन्होंने अपनी वाइफ और बेटे को जान से मारने की कोशिश की। वो भी एक राइटर थे जो कि विंटर्स में पागल हो गए। यहाँ हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो द शाइनिंग के जैक टॉरेंस की ही बात कर रही थी, यानी ये कैरेक्टर जैक टॉरेंस की नीज है जिसे अपना नाम भी अपने अंकल के नाम पर रखा था और जैकी का रियल नेम डीएन था। तभी रेडियो पर खबर आती है कि आग बुझाने वाली टीम का एक हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया और दो लोगों की उसमें जान चली गई। ये लड़का जाके एक बिल्डिंग के टेरेस पर खड़ा हो जाता है और जैकी मॉली को कॉल करके यहाँ बुलाती है। जब मॉली टेरेस पर पहुँचती है तो ये लड़का कहता है कि उसे यहाँ कभी आना ही नहीं चाहिए था। मॉली उसे समझाने की कोशिश करती है, पर मॉली इस लड़के से जुड़ी आवाज़ें भी सुन पा रही थी जो कि बहुत दर्दनाक थी। उसी रात मॉली हेनरी से मिलने उसके घर आती है और उसे ये सब बताती है कि कैसे उस लड़के के साथ कुछ तो गलत है। जब हेनरी उसकी बात का यकीन नहीं करता तो मॉली उसे यकीन दिलाने के लिए बताती है कि हेनरी को कई दिनों से एक इको सुनाई दे रही है जो कि सही था। मॉली हेनरी से जुड़ी और भी बहुत सी बातें बताती है, पर तभी वहाँ वही लड़का आ जाता है और हेनरी उसे उस रात अपने साथ रखने के लिए तैयार हो जाता है। हेनरी उसको आउट हाउस में लेकर जाता है और उसके रुकने का इंतज़ाम करता है, जहाँ मैथ्यू का बहुत सा सामान पड़ा था। यहाँ वो लड़का पियानो प्ले करता है जिस पे उसका कहना था कि उसे ये याद है। दूसरी तरफ एलन उसी ब्रिज पर था जहाँ से रूथ ने जंप किया था और यहाँ उसके फ़ोन पर एक सिक्योरिटी अलर्ट आता है। जैसा कि आपको याद होगा कि हेनरी ने अपने घर में कैमराज इंस्टॉल किए थे, ये उसी का अलर्ट था, जहाँ सीसीटीवी कैमरा पर वो उसी लड़के को देखता है और एलन के चेहरे का रंग ही उड़ जाता है। पिछले एपिसोड से हम इतना तो समझ चुके हैं कि एलन ज़रूर इस लड़के के बारे में कुछ जानता है। ये लड़का वुड्स की तरफ जा रहा था और एलन भी इसका पीछा करता है। फाइनली एलन और ये लड़का आमने सामने होते हैं और एलन इस लड़के को वही रात याद दिलाता है जब लेसी इसे अपनी कार की डिक्की में बंद कर कर ले जा रहा था और एलन ने उसे रोका, पर एलन ने लेसी की बातों पर भरोसा किया कि ये लड़का डेविल है और लेसी को इसे ले जाने दिया। एलन बताता है कि इस लड़के की उम्र तब से आज तक एक दिन भी नहीं घटी थी, यानी दोस्तों ये लड़का 27 सालों से ऐसा ही दिख रहा था, जो कि काफ़ी शॉकिंग था। एलन इस लड़के पर गन पॉइंट करता है, पर ये लड़का एलन से कहता है कि वो रूथ की हेल्प कर सकता है और यहीं ख़त्म हो जाता है ये एपिसोड। हेनरी एक सिमेट्री में है और वो अपने डैड मैथ्यू की बॉडी को एक प्रॉपर बरियल देता है और यहाँ भी उसे वही दो लोग दिखाई देते हैं जो उसे इससे पहले एलन के इवेंट में दिखाई दिए थे। हेनरी को अभी भी वही वियर्ड आवाज़ें सुनाई दे रही हैं जिससे वो बहुत ज़्यादा परेशान है। दूसरी तरफ घर पे वही लड़का मैथ्यू का एक सूट पहन लेता है और उसके बाकी सामान में से कुछ कैसेट और एक कैमकॉर्डर निकालता है।
दोस्तों, आपको याद होगा कि हम हेनरी को एक कैसेट जलाते देख चुके हैं पहले के एपिसोड्स में, तो हो सकता है वो इन्हीं में से एक कैसेट हो। जब यह लड़का उन कैसेट को प्ले करता है तो उसमें हेनरी और उसके डैड थे जो कि वुड्स में घूम रहे थे। नेक्स्ट सीन में एलन यहाँ आता है। आपको याद होगा कि लास्ट एपिसोड में इस लड़के ने एलन से कहा था कि वो रूथ की हेल्प कर सकता है और एलन ने इस लड़के की बात मान ली थी। ये लड़का एलन को किसी डंप यार्ड जाने के लिए कहता है और एलन मान जाता है। वो रूथ को हॉस्पिटल से लेके आता है और घर पहुंचकर उससे प्रॉमिस करता है कि वो इसके बाद कहीं नहीं जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं हेनरी के पंद्रह साल के बेटे वेंडल को, जो कि बॉस्टन से यहाँ आया है। हेनरी अपनी वाइफ से अलग हो चुका था और बॉस्टन में वेंडल अपनी मॉम के साथ रहता है। हेनरी के कहने पर वो यहाँ आया क्योंकि हेनरी चाहता था कि वेंडल अपनी ग्रैंड मदर के साथ ज़्यादा समय बिता सके। हेनरी वेंडल को रूथ से मिलाने ले जाता है, जहाँ रूथ अपने कमरे की एक तरफ देख रही थी, पर हेनरी के आने से मानो जैसे वो अपनी कॉन्शियसनेस में वापस आई हो। इसके बाद हम देखते हैं मॉली को, जो कि अपने एक क्लाइंट से फ़ोन पर बात कर रही होती है और उसे यहाँ अपनी ऑफिस की विंडो में एक बार फिर मैथ्यू का घोस्ट दिखता है, जबकि असल में ऐसा कुछ नहीं था। दूसरी तरफ रूथ, हेनरी और वेंडल किचन में थे, जहाँ रूथ फ्रिज से एक चेस पीस निकालती है। अब इन चेस पीसेस की स्टोरी क्या है ये मैं आपको थोड़ी ही देर में बताती हूँ। तभी यहाँ रूथ उसी लड़के को देखती है जिसने मैथ्यू का सूट पहना हुआ था। हेनरी उसी आउट हाउस में जाता है जहाँ वो लड़का हेनरी की और मैथ्यू की रिकॉर्डिंग्स देख रहा था, जहाँ मैथ्यू हेनरी को वुड्स में कुछ सुनने के लिए कह रहा था। हेनरी तभी टीवी ऑफ कर देता है और उस लड़के को अपने साथ कहीं ले जाता है। ये लोग एक साइकियाट्रिक हॉस्पिटल जाते हैं जहां हेनरी इस लड़के को छोड़ने आया था और इस लड़के के यहाँ आते ही एक अलग सी नेगेटिव एनर्जी यहाँ भर जाती है। ये लड़का हेनरी को काफ़ी गुस्से की नज़रों से घूरता है, पर अल्टीमेटली नर्स उसे अपने साथ ले जाती है। उसी रात हेनरी जाके रूथ से पूछता है कि मैथ्यू और वो जब वुड्स में जाते थे तो क्या करते थे, पर रूथ बात को टाल देती है और ठीक से कुछ भी बता नहीं पाती। अगली सुबह हेनरी मॉली से मिलने जाता है और यहाँ मॉली फाइनली हेनरी को बता देती है कि उसी ने मैथ्यू की जान ली। दरअसल मॉली बताती है कि वो खुद नहीं जानती कि वो उसके घर कैसे पहुँची। वो हेनरी था जो कि मैथ्यू को मारना चाहता था, इसीलिए हेनरी ने मॉली के थ्रू ये सब किया। मॉली हेनरी के इन्फ्लुएंस में थी और उसने मैथ्यू की ट्यूब हटा दी जिससे कि उसकी मौत हो गई। और जब उसने अपने हाथों की तरफ देखा तो वो उसके नहीं बल्कि हेनरी के हाथ थे। बेसिकली मॉली यहाँ कहना चाहती थी कि हेनरी ने मैथ्यू को मॉली के थ्रू मारा, क्योंकि किसी कारण से हेनरी मैथ्यू को मारना चाहता था। दोस्तों, अगर आपने द शाइनिंग मूवी देखी है तो आपको पता होगा कि उसमें एक सीन था जहां डैनी ने अपनी हेल्प के लिए डिक को ओवरलुक होटल में बुलाया था। ठीक उसी तरह यहाँ हेनरी ने मॉली को इन्फ्लुएंस किया। मॉली सिर्फ हेनरी की बात मान रही थी। इसके बाद हमें एलन को दिखाया जाता है जो कि एक डंप यार्ड में है।
जहां उस लड़के ने एलन को भेजा था। वो यहाँ लेसी की कार को ढूंढने आया है। दूसरी तरफ घर में रूथ और वेंडल चेस खेल रहे थे, जहां वेंडल रूथ से चेस के मिसिंग पीसेस के बारे में पूछता है। मैंने आपसे कहा था कि उन चेस पीसेस की स्टोरी मैं आपको थोड़ी ही देर में बताऊंगी। दरअसल रूथ ने इन चेस पीसेस को घर में जगह जगह रखा हुआ था क्योंकि रूथ अक्सर पास्ट की मेमोरीज में स्विच किया करती थी। कभी वो हेनरी का बचपन देखती तो कभी खुद का। और जब उसे ये पीसेस अपने घर में मिलते हैं तो वो समझ जाती है कि वो प्रेजेंट में है। जैसे डेंजर साइंस होते हैं जो कि आपको ख़राब रास्ते पर आगे जाने से रोकते हैं। अब हेनरी को दिखाया जाता है जो मैथ्यू का कैम कॉर्डर लेकर वुड्स में आया है, ये जानने कि उसके पिता उसे किन आवाज़ों को सुनने को कह रहे थे। पर थोड़ी आगे जाकर वो कैम कॉर्डर बंद पड़ जाता है। अब हम एलन को देखते हैं जिसे उस डंप यार्ड में लेसी की कार नहीं मिलती और वो वापस जाने के लिए अपनी कार में आके बैठता है। और यहाँ दोस्तों रेडियो पर न्यूज़ आती है जहाँ बताया जा रहा था उसी साइकियाट्रिक हॉस्पिटल के बारे में, जहाँ आठ स्टाफ मेंबर्स और कुछ और कुछ पेशेंट्स आग लगने के कारण मारे गए थे और चार पेशेंट भाग निकले जिनमें से वो लड़का भी शामिल था। मतलब आप समझ सकते हैं कि वो लड़का अपने आसपास के लोगों के लिए कितना ख़तरनाक था। तभी यहाँ लेसी की कार को लाया जाता है और एलन काफ़ी बहस के बाद उस कार को यहाँ के मालिक से ख़रीद लेता है। दूसरी तरफ वुड्स में हेनरी को वही दो लोग मिलते हैं जिन्हें वो इससे पहले सिमेट्री में भी देख चुका था, जिसमें से एक का नाम था विली और दूसरे का ऑडिन। ऑडिन सुन और बोल नहीं सकता था और विली उसका इंटरप्रेटर था। ऑडिन हेनरी को बताता है कि वो उसके पिता मैथ्यू को जानता था। मैथ्यू का ट्रू वर्शिप प्लेस ये वुड्स थे, जहां उसे लगता था कि वो गॉड की वॉइसेस सुन सकता है, जबकि ऑडिन साइंस पर बिलीव करने वाला इंसान था और उसकी इन वॉइसेस को लेकर अलग ही थ्योरी थी। ऑडिन इन वॉइसेस को नाम देता है स्किज्मा। वो बताता है कि स्किज्मा एक नैनो स्केल साउंड है जो कि एक पर्टिकुलर प्लेस पर डिफरेंट पैरेलल रियलिटीज़ के आपस में मिलने से क्रिएट होता है। कुछ लोग इसे जीवन में एक बार सुनते हैं और कुछ बिल्कुल नहीं सुन पाते, पर कुछ लोगों को ये हमेशा सुनाई देता है। ये नेचर का तरीका है अल्टरनेट रियलिटी में जितने भी पॉसिबल पास्ट एंड प्रेजेंट हैं उनके बीच में बैलेंस बनाने का। और हेनरी इन वॉइसेस को सुन सकता था, इसीलिए उसके डैड उसे यहाँ लाते थे, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग वो गॉड से डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते थे हेनरी के ज़रिए। ऑडिन ये भी बताता है कि मैथ्यू ने इन आवाज़ों को एम्पलीफाई करने के लिए एक मशीन तैयार की, पर वो उसे कभी बना नहीं पाए, पर ऑडिन ने उस मशीन को बना लिया था। वो हेनरी को अपनी आरवी में लेकर जाता है जहां उसने एक चेम्बर बनाया था जो कि टोटली साउंडलेस चेम्बर था, जहां हेनरी ईजिली इन आवाज़ों को सुन सकता था और समझ सकता था, जो आवाज़ उसे कई दिनों से अपने कानों में सुनाई दे रही थी। जब हेनरी इस चेम्बर में जाता है तो ऑडिन बताता है कि उसने वर्ल्ड के नॉइज़ को रोकने के लिए खुद को बहरा कर लिया था ताकि वो इन वॉइसेस को क्लियरली सुन सके, और यही वो आज अपने साथी विली के साथ करने वाला था। और ये कहकर ऑडिन हेनरी को उसी चेम्बर में बंद कर देता है।
इस चेम्बर में जाते ही हेनरी को पास्ट के कुछ विजन्स आने लगते हैं। दूसरी तरफ एलन घर पहुंचता है जहां वही लड़का घर के बाहर बैठा हुआ था। वो एलन से कहता है कि उसने उस रात उसे उस डिक्की में क्यों छोड़ दिया और इस लड़के के हाथों से खून आ रहा था। एलन रूथ को देखने घर के अंदर भागता है जहां घर की हालत काफ़ी ख़राब थी और ख़त्म हो जाता है ये एपिसोड। तो अब तक हम समझ पाए हैं कि हेनरी अपने डैड को पसंद नहीं करता था और वो वॉइसेस क्या थी जिसके बारे में इस लड़के ने हेनरी से पूछा था जब हेनरी प्रिजन में उससे पहली बार मिला था। और ये भी कि ये लड़का जहाँ भी जाता है किसी ना किसी की मौत होती है और पिछले 27 सालों से ये बिल्कुल ऐसे ही दिख रहा है। आने वाले एपिसोड में और भी कई सस्पेंस रिवील होने वाले हैं जिस पर जल्द वीडियो आएगी। आप सभी ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और मैं आपसे मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.